फेरे विदेर्थियों ले आरपरी सचीनेकाल में देश्ता सिंह सानिसमास्टर कारी सेने स्कैट्री स्मार्ट स्कूल उनरियां जिला मांसा पेरे विदेर्थियों अच्यसी सत्मी क्लास तापाथ पौथ्यामिच पोश्चन इस दे प्रशन उत्तर समझांगे प्रशन उप्तरां बारे पढ़न तो पहला, असी इस पाट दे कुछ जो महत्तपुरन फाग हैं, उना दी दहराईं करांगे, तब तो पहला, असी इस पाट दे विच हुन तक पढ़ चुके हैं, प्रकाश संसलेशन के रहाँ, प्यारे विद्यातियों, प्रकाश संसलेशन के रहाँ की है, कि जड़े हरे पहुते हैं, ओ सूरर दे प्रकाश दी मौझूदगी विच, कारबन डाइयोकसाइड, गैस, अते पाण, इना तो अपना पोजन त्यार कर दे हन, गुरू को उस दे रूप दे विच, जासी इस नो स्टार्थ भी बोल दे हन, एस किरिया नो प्रकाश संसलेशन किरिया के रहाँ, जेडी एक किरिया है, कई बार एदे रिगार्डिंग उच्छा भी जादा है कि इस विच केड़ी केड़ी कच्ची समगरी दी वर्तों हुंदी है, तो उस कच्ची समगरी दे विच जेसी गल करिये, ता कारबन डाइयोकसाइड जैस, जेडी पौध्यान, वायुमंडल दे विच्चों मिल दी है, पाणी जड़ा है उच जड़ा द्वारा मिट्टी दे विच्चों सोख है ज़नदा है, अते सूरज दी रौष्णी इस अन्नू सूरज दो प्राप्तों दी है, इनना तो इलाबा इक होर महत्ता पूरन वर्नक है क्लोरोफिल, एक क्लोरोफिल पत्या जड़ा दे विच्च महजूर होंता है, एसे क्लोरोफिल दे कारण पत्या दाजड़ा रंग है, उस अन्नू हरा नजड़ा है, तै चारे सिज्चां कारबन दाइक्साइड, पाणी, सूरज दी, रौष्णी अते क्लोरोफिल, इस परकाश संसलेशन के रहा लई, बहुत एह करें है। जो पोजन मौद्ध्याँ द्वारा बन्दा है , वह अपने विकास दे लेए, कुछ पोजन ते विक्चों वर्क लेंडे हैं, अथिक कुछ पोजन वह स्टोर कर लेंडे हैं, वह किसे फल्दे रूसे विक्च्च श्टोर हो सक available है। इस तो बिना जे असी जीवादी गल करिए जिडा सम्पूरन पौता जगत है अते जन्तु जगत असी इननों दो पागा निफ्ट बंढ लेंदे हां इक दे विच्च सबय पोशी अते दूसरे दे विच्च पर पोशी सबय पोशी डीजेसी गल करिए एदा अर्थ समझिये तब एस विच्च ओ हरे पौत दे आंदे हां जो अपना पोजन आप बनाओ दे हां सबय मतलब समय खुद पोशी मतलब पोशन तेड़े अपना पोजन खुद त्यार काते हां खुद बणाओं दे हां ओ सारे हरे पोते ओ सबय पोशी कहलोंगे हां पर पोशी पर पाव पराया ओशी पाव ओशन ओजी जो अपने ओशन लई दुज्जे जीवां देने प्रकाते पाव ओजी जो अपना पोजन आप नहीं बढ़ाँदे जो फोर पाँदे जां जीवां दे उत्ते निरपर होंदे जिमें मनुख है जिमें गां है मज है तो जिन्ने वी जन्तुने जिड़े पोजन दे लई जाता पौद्णा देने पर करते हैं जां फिर जीवां दे उत्ते उन्हानों सी परकोशी जीव आते हैं जिड़े अपना पोजन खुद बढ़ांते सी वो सी सवय पोशी जिड़े खुद नहीं बढ़ांते वो होगे परकोशी इस तो इलावा कुछ होर जिड़ियां टर्मा ने जमें परजीवी परजीवी भी परकोशी दी ही किसम है ए ओ जीव जां पोटे हन जो जीवत रहन ली दुझे जीवां दे शरीर नूं अपना नवास बढ़ा के पोजन प्रापत कर दें ए अपने होस्त नूं काफी हद तक नुक्सान मी बचाओ दें उन्हुंदा की है जमें उदारंदे लईयसी गल करिये अमर बेल उसी देख्या होवेगा के बहुत सारे जड़े पाद्दे है उन्हादे उत्ते आमर बेल एक कम जोर जे तने दा एक पाद्दा हंदा है जिड़ा ओस पूरे रुख दे उत्ते खैले हंदा है ता एस दा कोई पत्ता नहीं हुंदा अमर बेल दा यह अपना पोजन शाने खुद नहीं बनांता है पर जिस होस्टते है जड़ा इस दा होस्ट है भाव जिस पौद्दते उत्ते एहे हैं वसे दा पोजन जड़ा है उस ता उपयोक करदा है है अलह ओ आ WIL्ड़ि होली शुखना शुरू हो जन्दा तो उसनों काफी हद तक देशदा लुक्सान हुंदा है इसनों असी परजीवी बोलते हैं एक हुंदे ने मिरित जीवी एवी परपोशी हां ए ओ जीव हां जा पौते जो अपना पोजन प्रापत कर लेई अपने आपनों जीवत रखन लेई मिरित जां गले सड़े जैविक पदार था ते निरप्रपर करते हैं पाव इन्ना दा जड़ा पोजन है ओ गले सड़े जैविक पदार था ओ दा आरंदे लेई एस विच पुली अते मश्रूम जिनों सी खुंबां होते हैं ओ मृत जीवी हान इन्ना नूं मृत अहारी भी कहा जाँ लगे जिन्ना का अहार मृत जीव होन जां गले सड़े जीव होन अपू मृत जीवी दी गटे करीदे विक्चर आंदे यां तो एक उच्छ टॉपिक्स ही एक तो हो रहें दे हनो भी आप डिस्कस करते हैं नाल्दी नाल जिमें स्टो मैटा की हुंदा है स्टो मैटा पट्यां दी सता दे होते उ महीन सुराखं महीन पाब चोटे-चोटे सुराख ने जो पौत्यां दे विच्छ गैसा अदान परदन करते हैं कारवन डायोक्साइड नूँ वाजू मंडल दे विच्चों सोख देने अति आक्सीजन नूँ वाजू मंडल दे विच्च शाट देने इस तोंक के लावा जिडे स्टो मैटा ने वो पौत्यान दे विच्च वाशप उतसर्जन दी पूमिका भी अदा करते हैं वाशप उतसर्जन की विदा है वाजू विच्च प्रकाश शंसलेशन करें तो बाद जो बदू पानी बच जाना है ओस्ता वाशप बढ़न के पत्यां को उड़ जाना है उसनों वाशप उतसर्जन के अजन्दा है तो यह जड़ी पूमिका है ओविस दो मेटा दौरा ही कित्री जन्दी मिट्टी विच्च पोशक तत्ता दी पूद्धी तक जिनने भी यह पौद्दे हैं पौद्दे मिट्टी विच्चों पोशक तत्त लें देंगा इसलिए ज पूद्धी विच्चों काफी सारे पोशक तत्त लेंगेड़े को सोख लें जादे हैं पाल मिट्टी विच्च पोशक तत्ता दी कमी हो जाती है और रोस कमी नूँ पूरा करंदी जरूरत है वो पूली कि में उन्दी है एक जिवानू हमदा है राइसोबियम इस जिवानू बागता वुरण विच्चों सिद्धे दोřते नाइट्रोसन नूँ जाओ गे काम्म मिच्च बदल सकता है। ने पॉत्ते ने उ सिद्धे दोड़े नाइट्रोसन नहीं लाए सकते कभी पूतिया नो प्रोटीन बना अंदे लई नाइट्रोसन दी जरूरत पेंदी है पर स सिद्धे तौरते नहीं सोख सकते उन्हानों किसे ना किसे जौग एक दे रूप पिछ नाइट्रोजन दी जुरूर्त पहली तर इसे लिए जड़ा यह राइसोबियम है यह सिद्धे तौरते नाइट्रोजन नो जौग एक विच्छ बदल दना और अपना फोजन खुद नही कोते इसलिए एक एहा जांदा है कि इस तरह दियां स्वस्लानूं भी वीटना चाहिदा है कि मिट्टी देली बढ़ियां उपयोग गेहन एना नार मिट्टी विच पोशब तक्त में जिड़े उना दी पूर्ती हुंदी रहती है और यही कारण है तुसी देख्या हुएगा कि जिड़े किसान ने ओ खेत्ना ने विच्च एगर खाद भी पांदे ने ठीक है और कुछ जिड़े फर्टी लाइजर्स ने उना दा इस्तिमाज करते हैं उसते विच भी ओ पोशकता तो हुंदे ने जिड़े असी सित्थे तो और ते ओस मिट्टी दे विच्च एड़ कर समझागे सब तो पहला जिड़ा प्रशन है कि जीवा नूँ पोजन दी जरूरत क्यों हुंदी है उनसी इस पाट दे विच्च पोजन दी कल कर रहे हैं तो प्रशन इससे चीज नहीं सबनते दा है कि पोजन दी जरूरत ही क्यों है तो जिड़े जरूरत दी कल करिए तो दि बादा तिवकास भी होना जरूरी है। चंगी सेथ भी चाहिए है। तुछ पहली है। और दूसरा जिड़ा प्रेशन है कि पर जीवी अते मृत जीवी विच्च की अंतर है, है कि दोनों परकुशी हैं, दोना दे विच्च अंतर दी गल करिए, जैसी सब्सक्राइब गल करिए पर जीवी, पर जीवी दूसरे जीवाने श्रीते पोजल नहीं निर्फ़र करते हैं, मतलब ए जिस जीव दे रहते हैं, उन्हों अपना फोस्ट बना लेते हैं, और कुछ हत्ता करफा पिछे भी पढ़े हैं, कि ए अपने फोस्ट नों नुकसान भी बचाओ दे हैं, दूज्ये पास से जैसी गल करिए मृत जीवी, एस विचो जीवान दे हन, जो मरे होए जीव अपना पोजन प्राप्त करते हैं, वाव इना ता जीवान पोजन है, उमरे होए जीव, जा गले सड़े जैवे पदाथ हन, आते एहे एक इसे जीव दे शरीर दे उत्ते पोजन दे लेई, निर्पर करते हैं, कुछ उदा आना दिदे कि ए साथी डेली लाइप दे विच अस इस टाइक ते तुसी बहुत सारे जड़े रुखने वो देखे होंगे, यह अमरवेल है जड़ी एक प्रजीवी है, जड़ी एस रुख दे रहन दी है, और एहे एसे ता पोजन दा जड़ा इस्ते बाल कर दी है, इसलिए ए जड़ा रुख है, इसनों काफी अस तक नुक्स है, जड़ा को जड़ी साठे घ्री बाडी रुखते ही दर्पर करता है, दूसरे पासे मृत जीवी इस दे विच्छ मुश्रूम खुंबा, यह अप्सर ही जड़े जिते गले से तुदार्थ ज़्यादा हम दे है, उत्थे है ओगवने है, इसे तरह ब्रेट मोल्ड जिसनों जड़े इस तरह दे वातावरण दे विच्छ है, जिसे कुछ नवी है, तक उसे सावना कई बारे ही विडियो जी है, वह उते हो जानी है, एक कुछ उदार्णा हम मिर्ट जीवी ते पर जीवी दिया, दोना ने विच्छ डिफेंस की गाल कर रही सी अपा, अगला प्रशन तूसी पत्ते विच्छ सटार्च की मजूदगी ना नरीखर कि में करो की मतूदे, प्रकार्श असा ओंसलेशन ने बिच्छ सक्तों एहम पूमि का सब्सक्राइब करना है तो उदेली कुछ सिंपल यह स्टैप पहाना जेड़े असियत्ते फॉलो करांगे तुसी की करना है जे असी एसदी मजूदगी दा नरीखन करना है तो उससे लिए सनु आयोडीन टेस्ट जड़ी है उससी लोड़ बेंदी है असी आयोडीन टेस्ट करांगे उससे लिए सब्सक्राइब पहला स्टैप जिड़ा है जिड़ा पत्ता जिस विच तुसी विच उबाड़ा जानदा है तांके उससे जो स्टोमेटा जन जो तूर मिट्री काण उससे लग्या हुया है वह इस नाड़ों अलत होजे साफ होजे इस जनी तो बार उस पत्ते नूँ पाणी विच्चों कटके अलकोहल विच उबाड़ा जाता है फुर अलकोहल विच क्लोरोफिल अलकोहल विच्च को लणशील हुंदी है एसलिए असी अलकोहल विच पाके यह जड़ी टेस्ट यूब तुसी देख रहे हो एस विच पाके असी इस नूँ गर्म करते हैं उन्तों अड़े मांदे में विचे एक सवाल आंदा होएगा कि एथे असी पाणी में सिद्धा की गर्म करता सी पर अलकोहल विच पानी लेके ओस पानी नूँ गर्म करांगे अधे ओस भी चगे तुसी कोई टेस्ट यूजड़ी है और रखनी है तो यह जान दे विच राक्के एक प्रैक्टिकल करना है तुसी कि कदे भी असी अलकोहल विच आगदे उन्ते सिद्धा गर्म नहीं करते हो उस तो बाद हम ज़नों यह तुसी इरे विच उबारोंगे अलकोहल दे विच तुसी की करना है एस पत्ते दे आयों नीन दे कोड़ दियां कुछ पूंदा पाणियां तक जित्थे जित्थे स्टार्च मजूद होएगा उत्थे नीला काला रंग आजेगा जिड़ा स्टार्च गी मजूद की नूं पर सौंदा है जिड़ा के सिद्ध करदा है कि इत्थे स्टार्च मजूद है पर जित्थे नीला काला रंग ना आया उत्थे स्टार्च मजू आगला प्राष्ए हम भात्र में पर्काश संस्लेशन ही शंखेप वयां था आन्य kurt यह नियू आपकॉज लियू। अंग्रेजी देविचे इसनों फोटो सिंथेसिस फिनोमिना कहने हैं असल देविच की हुंदा है कारबन डाई ऑकसाइड जी वाजी बंडल देविच्चों मिली है पौत्याने सोखी है स्टोमेटा दे द्वारा अते पाणी जड़ा जड़ा द्वारा मिट्टी देविच्च सोख्या गया सूरज दी रौशनी दे कलोरोफिल एना दोना दी मल्यूदगी देविच्च गुलुकोस जिनों स्टार्च भी कहने हैं सी वह बंड़ा है ते ऑक्सीजन गैस बंड़ी आए इस दी एक समीकरन है प्रकास्य संक्सिलेशन किरिया दी इस चित्तर देविच्च ज अगला प्रेशन देखो किसे प्रवा चित्तर दी सहायता ना दर्शाओ कि पौटे पोजन दे मूल स्रोथ हां तब हुना मूल स्रोथ दीजे गल करिये तब तुसी इस चित्तर देखो कि जड़ा इप होता है सूरज दी रॉसनी लेंदा है कारबन डायोकसाइड लेंदा है की त्यार करता है पोजन बननता है और उस पोजन किसे फ़लते रूप देविच्जमा करता है और नाल की छड़ अक्सिजन जड़ता है अक्सिजन जीवा द्वारा सांक्रिया देलिवर्ते जादेए प्रापत नहीं होएगा तक इस तो मसी है कह सकते हैं कि पॉद्धे पॉजन दा मूलर स्रोथ हैं अगला प्रेशन कुछ खाली था वाने तो अनू मुल्टिपल जो एस फ्रेशन दे रूप दे विछ भी पुच्छियां जा सकते हैं जा सकते तो होते इक इक नंबर दे प्रेशन आप दे हैं उना दे रूप दे विछ भी बहुत बार पुच्छियां जाने सब तो पहली जड़ी खालीता है जैसे उस्ती गाल करिए क्योंके हरे पॉद्धे अपना पोजन आप दे हैं एसलिए उन्ना नू प्रेश कह दे हैं पॉद्धे पैखलिता दा उत्तर आ रहर था लाइगा इसलिए भा ँरुभफेशं नहों कर दे अ-इस इसी ग्रुदे आप दढ़ं पॉद्यां द्वारा संचलिष्ट पोजन दापना डैस दे रूप इत्थे जड़ा पोजन उन्हाने बनाया 21 रूप विच दमा किता गया स्टार्च दे रूप इसे लिए अशी पर्क स्टार्च दी कर दे हां अगला प्रशन प्रकाश संचलेशन दी पर किरिया जिस वर्नक दे द्वारा सूर्जी उजा संग्रहित किती जन्दी है उस वर्नक देश के दे हां तब आरबार अशी पड़िया कि पॉद्यादा हरा रंग है क्यों है जी एक क्लोरोफिल देका रंग है तब वर्नक उस दा ना है क्लोरोफिल एक क्लोरोफिल दा कम की है इस सुर्जी दी रोशनी नू सोख दा है संग्रहित करदा अगली खाली था परकाश संचलेशन विच पॉद्धे वाजूमंडल विच्चों डैश लेंदे हां याथे डैश दा उत्पादर कर दे हैं एक उच्छ खाली था मासी इस पार्टनास बंदत अगे असी इस पार्टनास बंदत कुछ बहुँआ कल्पी उत्तर होना दी कल्कर दे हां सबतों पहला जीड़ा प्रशन है एथे अमरवेल ये उधारन है किस चीज दी उधारन है सब आपोशी दी है पर जीवी दी है मृत जीवी दी है जा परपोशी दी है असी पिछे दे पड़या है इस वारे तो एक प्यार्टन देर्थियों पर जीवी दी उधारन है अमरवेल ये अपना खोस्त बना लेंदा है किसे रुखनू तो उससे देउत्ते पोजन देली निर्पर करदा है तिता नों फड़के अपना पोजन बनावन बाले पोधेदा ना लेकोँ तैक पोधा होन्दा है जीवा नों पोजन देली बता है ताग उससे पोधेदा ना की है अमरबेल है जा परकोशित है कड़ाबुटी है जा गुलाब है तो इस देवित्यों सही उत्तर कड़ाबुटी है जिड़ा कीट्टा नो अपने वोजिंदे ले इस्तिमाल करता है अगे हेट लिख्यां देश वंदत परिवाशित शब्द पाव कोई एक शब्द जिड़ा उस प्रशन भी व्याख्या करता है जिमें कमजोर तणे वाड़ा प्रजीवी पौदा पौदा प्रजीवी है पर उसला कमजोर करना है उसनों की कहा ज़्यादा है अमर वेद इससे वर यसी पहला भी वाड़ डिस्टिस कर लिया उस तो इलाबा अगला जड़ा है एक पौदा जिस विच सब्द पोशन अते विखम पोशन दोनों ही प्रनाज में ने तो वो करता है इसे लिए इस विच दोन्नों तरह निया लिडियां पर नाडियां ने उसनों देख़नों मिल दिया है ओ छेद जिनना दे दोरा पत्तियां विच गैसां दा वटांदरा हुदा है तो बरीग छेद महीं जड़े सुराथ में उनानों सी स्टो मेटा कर दे हां एक गैस और केड़े पहुते हैं जो नाइप्रोजन नों सिद्धे ही वायू अंडल विच्छों सखीरी करण कर सकते हैं तो वह पहुतने आदा ना प्यारे विजयर्थियों असी उनना नों केंदे हां फडीदार पहुते इस विच्छी में मूंगी है बटर है इस तरह ने पहुतने नाइप्रोजन नों जाओगे विच्छा नाइप्रोजन दी जाओगे करना बदल सकता है फाथे इस पार नों पोजल फैक्टरी नाम देता जान जानदा है ऐसी पत्यानों कहने हां फूर्ड फैक्टरी योगे पत्यां दा कंड है वो जन बनाना उस पोजन नूं पाध्या है इस जो नाइट्रोजन स्थिरी करण करता है जड़ा है इस तोर ते नाइट्रोजन नहीं इसे नाइट्रोजन दे जौगे टेरिक्टर बदाई प्यारे विद्यर्थियों एस आंलाइन क्लास में असी सत्मी क्लास में पाथ पौत्यां विच पोशन इसने प्रशन उत्रा वरे पड़या उमीद करते हां तुस्सी यह सुनूंते आनल सुनया होवेगा समझया होवेगा तानवाद